हेलो एवरीवन, Exammantra पे आप सभी का स्वागत है। और बताइए कैसे हैं आप लोग। तो आज आप लोगों के लिए सीजीएल 2023 की तैयारी के लिए जो हम लोग का शॉर्ट वीडियो का सीरीज चल रहा है, उसमें आज का जो वीडियो है वो वीडियो नंबर टू है। हम लोग पढ़ रहे हैं सांख्यिकी चैप्टर, और सांख्यिकी स्टेटिस्टिक्स में हम लोग वीडियो नंबर वन डाले थे, आप सभी लोग वीडियो नंबर एक देख लीजिएगा। आज वीडियो नंबर, आज वीडियो नंबर टू में हम लोग सबसे पहले ये देख लें कि क्या क्या अभी पढ़ने वाले हैं, और उसके बाद तुरंत हम लोग स्टडी कर लेंगे। तो आइए देखते हैं। देखिए सबसे पहले तो वीडियो नंबर वन को याद दिलाने के लिए अगर ऐसा डेटा हो तो मीन, मीन मीडियन मोड कैसे निकालते हैं वो देखेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे यहाँ पे ग्रुप डाटा, और ग्रुप डाटा में
हेलो सर, ओटीपी बोलिएगा।
एक सेकेंड रुक जाइए,
क्या sir?
Two double six eight. तो इसको बोला जाता है ग्रुप डाटा कि इसी को, इसी को जो है जब टेबल के रूप में दे दिया जाए तो मीन मीडियन मोड कैसे निकालते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे जैसे क्लास इंटरवल, इसको बोलते हैं क्लास इंटरवल, और इस क्लास इंटरवल में अगर ऐसा फ्रीक्वेंसी हो तो मीन मीडियन मोड कैसे निकालेंगे, ठीक है ना। और उसके बाद उसी को यहाँ सॉल्व करने के लिए उसके बाद से यहाँ पे मार्क्स दिया है, नंबर ऑफ स्टूडेंट दिया है, तो ये कैसे निकालेंगे। और अभी सीजीएल 2023 मेंस हुआ था, 23 में मेंस हुआ था, 22 वाला सीजीएल 22 का मेंस, तो उसमें जैसे देखिए ये, ये मोड पूछा है मेंस में, तो ये कैसे इसका आंसर तुरंत आप सेकंड्स में बताएँगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो माध्य है, ये माध्य हम कैसे निकालेंगे, ये भी मेंस 2023 मार्च में जो एग्जाम हुआ था उसका है। तो ये सारा चीज को कवर कर लेंगे हम लोग। तो चलिए ध्यान दीजिए, अब हम लोग क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो हम आ जाते हैं यहाँ पे सबसे पहले मोड में। तो देखिए मोड का मतलब क्या होता है आप सभी लोग जानते हैं। मोड का हिंदी होता है बहुलक, बहुलक का मतलब, बहुलक का मतलब जो बहुत बार आता है उसे बहुलक कहते हैं। तो देखिए यहाँ सबसे ज्यादा ये क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा देखेंगे आप तो सब तीन देखिए एक बार, दो बार और ये तीन बार है, चार है दो बार, दो तो ये, ये जो हो जाएगा तीन आंसर हो जाएगा। तीन सबसे ज्यादा बार है, जो सबसे ज्यादा बार, तीन सबसे बार, सबसे ज्यादा बार आया है इसलिए बहुलक कहलाएगा। मीडियन, मीडियन के लिए, मीडियन के लिए क्या करेंगे, स्टैंडिंग ऑर्डर में सजा देंगे, स्टैंडिंग, स्टैंडिंग ऑर्डर। अच्छा किसी को मन को मन होता है तो डिसेंडिंग में सजा दे, सजा सकते हैं, स्टैंडिंग या डिसेंडिंग कोई भी ऑर्डर में सजा लीजिए। तो इसमें सबसे छोटा देखिए दो है, दो के बाद आपका आ जाएगा तीन, तीन, ये दो खत्म, तीन, तीन खत्म, तीन के बाद एक तीन और है यहाँ पे, ये भी खत्म, तीन के बाद चार आ गया दो बार, चार चार, और ये चार चार के बाद आप आ जाइए तो यहाँ पे आपका पांच है, तो यहाँ पे पांच है, पांच के बाद आइए तो सात और आठ है यहाँ पे, यहाँ पे सेवन और एट है। तो ये आपका हो गया असेंडिंग ऑर्डर। अब असेंडिंग ऑर्डर में मीडियन माध्यिका का मतलब होता है बीच में जाना, माध्यिका का मतलब बीच में जाना। तो यहाँ से तीन डाटा हटाइए, तीन डाटा यहाँ से हटाइए, एक यहाँ से हटाइए, तो ये आपका जो होगा बीच में हो गया, और यही हमारा क्या कहलाएगा, मीडियन कहलाएगा। ये हमारा क्या कहलाएगा, मीडियन। मीडियन का मतलब माध्यिका कहलाएगा, ये हो जाएगा आपका माध्यिका। अब देखिए माध्यिका जब एक बार आप समझ गए कि माध्यिका क्या है, तो माध्यिका के जस्ट बाद हम आते हैं मीन पे। तो मीन का मतलब एवरेज होता है भाई, मीन का मतलब एवरेज, एवरेज का मतलब सम डिवाइड बाई नंबर्स होता है, तो सबको जोड़ देना है। तो जोड़िए तीन तीन पांच आठ आठ सात पंद्रह पंद्रह आठ पंद्रह आठ पांच बीस तेईस तेईस चार सत्ताईस सत्ताईस चार इकतीस इकतीस तीन चौंतीस चौंतीस दो छत्तीस, और छत्तीस में अगर तीन जोड़ेंगे तो थर्टी नाइन, तो ये हो जाएगा थर्टी नाइन। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ संख्या है तो नौ से भाग दे दीजिएगा, ठीक है ना, नौ चौका छत्तीस, तीन बटा दशमलव तीन तीन। तो ये हमारा जो होगा ना, ये ये एवरेज हो जाएगा, एवरेज का मतलब मीन हो जाएगा। तो पहला चीज ये क्लियर है, बताइए। तो एक बार क्विक रिवीजन, जो बहुत बार रिपीट करे उसे बहुलक कहते हैं, जो बहुत बार रिपीट करे, जो सबसे ज्यादा बार रिपीट करे उसे बहुलक कहते हैं। मीडियन के लिए बढ़ते हुए क्रम में या घटते हुए क्रम में सजाइए, बीच में जाइए, मीडियन कहलाएगा। और अगर मान लीजिए मीन की बात किया जाए तो मीन का मतलब एवरेज, एवरेज में क्या करते हैं, सबको जोड़ते हैं और जितनी संख्याएं होती है उससे हम डिवाइड करते हैं। तो अगर ऐसा कर देंगे तो ऐसा करने के बाद से क्या मिल जाएगा आपका, आपको मिल जाएगा, आपको मीन मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज क्लियर है। अब अब इसके बाद आते हैं यहाँ पे देखते हैं, देखिए यहाँ पे कैसे करना भाई, ये क्वेश्चन है यहाँ पे। देखिए ये ये डाटा दिया हुआ है, इसी डाटा को टेबल के फॉर्मेट फॉर्मेट में लिख देते हैं। देखिए सबसे छोटा दो है इसमें, तो दो दो दो, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, तो यहाँ दो की संख्या चार बार आ गया। दो के बाद तीन पे आइए तो तीन, एक दो तीन चार, चार बार, तो तीन एक बार और है यहाँ पांच बार, तो पांच हो गया। उसके बाद से तीन के बाद देखिए यहाँ चार, तो चार आया यहाँ पे तीन बार, तो चार की संख्या तीन बार आ गया। चार के बाद देखेंगे यहाँ पे पांच, तो ये पांच आ गया, दो बार आ गया, तो ये है आपका। अब देखिए इसमें सबसे पहले हम मीन निकालते हैं। तो सबसे पहले आप मीन निकालना सीखे, मीन क्या होता है। देखिए मीन का मतलब होता है sigma F I X I और डिवाइड बाई ये होता है सिग्मा एफ आई होता है। एक्चुअली सिग्मा का मतलब सम होता है, सिग्मा का मतलब क्या होता है, सम। आप ये सोचिए ना कि ये, ये संख्या दो है और इसकी फ्रीक्वेंसी चार है, ये संख्या दो चार बार, देखिए यहाँ संख्या दो चार बार आया तो जोड़ेंगे तो दो चौक आठ, यानी एक्स है ये, एक्स इंटू एफ करेंगे तो चार दूना आठ यहाँ पे हो जाएगा, तो आठ हो जाएगा। यहाँ पे तीन पाँच पंद्रह हो जाएगा, यहाँ पे जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा, यहाँ पे पांच दूना दस हो जाएगा, और उसके बाद से यहाँ पे चार पांच नौ तीन बारह, बारह दो चौदह हो जाएगा। सॉल्व करेंगे इसको तो देखिए बारह आठ बीस, बीस तीस, तीस चालीस पैंतालीस बटा चौदह कर दीजिए, चौदह तिया बयालीस और चौदह तिया बयालीस, और उसके बाद बचेगा तीन बटा चौदह, तीस दशमलव दो। तो इसी के रेंज में लगभग आएगा, लगभग, ठीक है ना। तो ये लगभग वैल्यू आपका इतना हो गया। तो मीन निकाल देंगे ऐसे। मीन के बाद से हम मीडियन में आते हैं। दूसरा चीज हमारा मीडियन है। चलिए मीडियन हम बाद में देखते हैं, मीडियन को इधर हम देखेंगे, पहले हम मोड को देख लेते हैं। देखिए मोड का मतलब जो सबसे ज्यादा बार, सबसे सबसे ज्यादा बार, तो सबसे ज्यादा बार बताइए कौन आया है सबसे ज्यादा बार, मोड, यानी सबसे ज्यादा बार का मतलब highest frequency, highest frequent frequency, highest frequency वाला एक्स, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाला एक्स देखिए तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी इसका है, इसके करस्पॉन्डिंग तीन है, तो यानी तीन हो जाएगा, यानी तीन हो जाएगा। देखिए सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी ये है, तीन आया है पांच बार, सबसे ज्यादा बार तीन, पांच बार, तो बहुलक हो गया तीन हो गया। ये बात क्लियर है। अब आते हैं हम लोग मीडियन पे। तो देखिए मीडियन के लिए आप सबसे पहले एन, मीडियन के लिए ना आप सबसे पहले सीएफ निकाल दीजिए। तो इसके लिए सीएफ आप निकाल दीजिए यहाँ पे, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी सीएफ। तो देखिए सीएफ ये चार हो जाएगा, चार में पांच जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा, नौ में तीन जोड़ेंगे बारह हो जाएगा, बारह में दो जोड़ेंगे चौदह, इसको सीएफ बोलते हैं। अब इसमें क्या कीजिए, जो लास्ट वाला मिलता है ना ये एन होता है हमारा, चौदह का आधा कर दीजिए, ये आ गया सात। अब देखिए सात जो है कहाँ पे है, तो ये चार है, चार के जस्ट बाद में नौ आएगा, तो चार के जस्ट बाद में नौ आएगा, तो यानी ये हमारा जो होगा ना, ये हमारा, ये हमारा होगा ना, यही हमारा होगा क्या चीज, मीडियन का हो जाएगा। यानी मीडियन इक्वल टू, यहाँ पे मीडियन इक्वल टू आपका जो हो जाएगा, मीडियन इक्वल टू तीन हो जाएगा, ठीक है ना। और इस वीडियो को एक बार अच्छे से और देख लीजिएगा ताकि समझ में आ जाए। अब हम लोग आते हैं इस क्वेश्चन पे, और इस क्वेश्चन में हम लोग सबसे पहले सीखेंगे मीन निकालना। सबसे पहले क्या सीखेंगे बाबू, मीन निकालना। चलिए मीन निकालना देखते हैं हम लोग। <clears throat> देखिए सबसे पहले मीन निकालना आप लोग देख लीजिए, ठीक है ना। मीन कैसे निकालिएगा भाई, देखिए। अच्छा अब देखिए इसका मतलब क्या है कि जीरो से लेकर दस, इसको ग्रुप डाटा बोलते हैं, इसको बोला जाता है ग्रुप डाटा, ठीक है। अच्छा जीरो से लेकर दस के बीच में तीन फ्रीक्वेंसी है, माने जीरो से लेकर दस के बीच में तीन डेटा आने वाला है। हो सकता है एक आया हो, दो आया हो, पांच आया हो, तो तीन डाटा है। अब कौन कौन है ये पता नहीं है, तो इसके लिए हम ना जीरो लेंगे ना ही दस लेंगे, इसके बीच में लेंगे। अब बीच में पांच है, दोनों को जोड़ के आधा कर दीजिए, दोनों को जोड़ के आधा कर दीजिए, ये पांच, इसको बोला जाता है क्लास मार्क बोला जाता है, वर्ग चिन्ह बोला जाता है। तो यानी पांच आया है तीन बार, इसमें हम ले लेंगे, यहां पे ले लेंगे दस बीस के बीच में आ जाएगा पंद्रह, दोनों को जोड़िए पच्चीस, दोनों को जोड़ के आधा करिए तीस चालीस, आधा करिए सत्तर, आधा पैंतीस, इसका आधा पैंतालीस। तो देखिए यानी ये जो पांच आया है ना, पांच आया तीन बार, तो जोड़िएगा तो पांच तीन पंद्रह यहाँ पे हो जाएगा, ये पंद्रह दूना तीस हो जाएगा यहाँ पे, ये पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस हो जाएगा, और पैंतीस चौका एक सौ चालीस हो जाएगा, और पैंतालीस तिहाई एक सौ पैंतीस हो जाएगा। सबको जोड़ लीजिए तो पांच पांच पंद्रह, तीन एक चार चार दो छह छह चार दस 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 तीन तेरह एक चौदह, हाथ में एक, तीन तीन एक चार हो गया। अब अब अगर आप लोग को, अब अगर मीन निकालना है तो मीन के लिए, मीन का मतलब एवरेज, एवरेज का मतलब हो जाता है सम बटा नंबर्स हो जाता है। तो आप क्या कीजिए, सम 445 आप ला दिए, बटा में नंबर्स देख लीजिए। तो नंबर्स का मतलब सिग्मा एफ, नंबर्स का मतलब होता है सिग्मा एफ, यानी कि, यानी देखिए इसके बीच में तीन संख्या है, यहाँ दो संख्या है, यहाँ पांच संख्या है, तीन दो पांच पांच दस संख्या, दस चार चौदह संख्या, और इसके बीच में तीन संख्या, कुल मिला के सत्रह संख्या। यानी सिग्मा एफ सारे सारे फ्रीक्वेंसी को ऐड कर दीजिएगा तो ये हो जाएगा सत्रह। आप सत्रह से भाग दे दीजिएगा तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब भाग लगाना आप जानते हैं, सब लोग लगा लीजिएगा। अब हम आइए सीखते हैं मीडियन। तो सेम डाटा अगले पेज पे हम लोग देखेंगे मीडियन निकालना। देखिए मीडियन, तो हम लोग मीडियन निकालना सीखने जा रहे हैं सेम क्वेश्चन का, यही क्वेश्चन है। देखिए मीडियन निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला देखकर घबराना नहीं है, बहुत आसान है, अभी हम बताएंगे तुरंत आपसे हो जाएगा। मीडियन बराबर लोअर लिमिट, एल का मतलब lower limit of the modal class, N by two minus C A by F into H है। एच का मतलब होता है, देखिए एच का मतलब क्लास साइज, एफ का मतलब frequency of the median class, और सी एफ का मतलब होता है cumulative frequency of the class preceding modal class, median, median class, और एन का मतलब होता है टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। तो देखिए सबसे पहले अगर हम लोग इसको देखें, इसको अगर हम ऐड कर देंगे ना तो यहाँ पे जो मिलेगा इसी को हम एन बोलते हैं। तो तीन दो पांच पांच दस, दस चार चौदह, चौदह तीन सत्रह आ गया। तो इसी सत्रह को हम बोलते हैं एन, तो इसका वैल्यू सत्रह आ गया भाई, इसका वैल्यू सत्रह आ गया। अब देखिए हम सी एफ यहां निकाल लेते हैं। तो सी एफ का मतलब होता है कुमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, और कुमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का हिंदी होता है संचयी बारंबारता। संचयी बारंबारता क्या होता है, इसको जोड़ दीजिए, ये तीन डायरेक्ट तीन आ जाएगा। अब तीन में दो जोड़ के यहाँ पांच लिख दीजिए, पांच में पांच जोड़िए दस लिख दीजिए, दस में चार जोड़िए चौदह जोड़िए, चौदह और तीन कितना हो गया सत्रह। तो इसको हम लोग बोलते हैं संचयी बारंबारता। अब संचयी बारंबारता में ये दोनों सेम होना चाहिए, ये दोनों सेम है तो सही है। अब ध्यान दीजिए एक बात को समझिए, अब इसमें हम लोगों को सबसे पहले निकालना है एन बाई टू। सबसे पहले एन बाई टू तो सत्रह बटा दो करेंगे तो साढ़े आठ आ जाएगा। देखिए साढ़े आठ, ये पांच के ऊपर है साढ़े आठ, तो ये पांच के पांच के ऊपर है साढ़े आठ, तो ये जो निकलता है ना, ये हमारा निकलता है मॉडल क्लास, यानी कि माध्यिका का वर्ग हम डिसाइड कर रहे हैं। मॉडल क्लास डिसाइड करने के लिए ना आप याद करिए, माध्यिका के लिए बीच में जाते हैं, माध्यिका के लिए क्या करते हैं, बीच में जाते हैं। तो बीच में सत्रह डाटा है तो सत्रह का आधा करेंगे तो साढ़े आठ डाटा, यानी साढ़े आठ का मतलब आठ शुरू का छोड़ के उसके आगे वाला हमारा मॉडल क्लास होगा। तो देखिए यहां तक हम आते हैं तो पांच डाटा है, इसके आगे वाला ये जो होगा ना, यही हमारा मॉडल क्लास होगा, यही हमारा मॉडल क्लास होगा, मॉडल क्लास। अच्छा मॉडल में आप ई मत लिख दीजिएगा, ई का मतलब मॉडल हो जाएगा, मॉडल जानते हैं ना, तो ये मॉडल क्लास होगा। अब एक बात को समझिए, यहाँ पे मॉडल क्लास में अगर हम बात करें तो ये हमारा एल कहलाएगा लोअर लिमिट, ये हायर लिमिट कहलाएगा, ठीक है ना। ये हमारा कहलाएगा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। अच्छा देखिए ये cumulative frequency of the preceding class, preceding का मतलब ये जो है हमारा सीएफ कहलाएगा, यानी जो हमारा मॉडल क्लास है उसके जस्ट पहले वाला ना क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कहलाएगा, सीएफ लेना है। और ये जो एफ है frequency of the median class लेना है, यानी फ्रीक्वेंसी ये हमारा मीडियन क्लास है, ये हमारा एफ हो जाएगा, एफ हो जाएगा। तो एफ का वैल्यू पांच है यहाँ पे, तो एल का वैल्यू रख लीजिए, एल का वैल्यू बीस हो गया यहाँ पे, सी एफ क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कितना हो गया बताइए, पांच हो गया, पांच हो गया ये, ये एफ का वैल्यू, एफ का वैल्यू कितना हो गया, पांच हो गया। और एच, एच का मतलब साइज, क्लास का साइज, तो देखिए जीरो दस क्लास है, इसका साइज दस है, क्लास साइज माने हाईएस्ट माइनस लोएस्ट, इसका साइज दस है, इसका भी साइज दस है, तो यानी साइज यहाँ पे दस हो जाएगा। अब वैल्यू यहाँ पे पुट कर लीजिए आप लोग, देखिए यहाँ पुट करते हैं, सबसे पहले एल, एल का मतलब हो जाएगा बीस प्लस एन बाई टू कर लीजिए, एन बाई टू माने यहाँ पे होगा साढ़े आठ minus C F cumulative frequency यहाँ पे पांच हो जाएगा। अब बटा में यहाँ एफ का वैल्यू पांच है और इंटू में आपका कर दीजिए एच, एच का वैल्यू यहाँ पे दस हो गया, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व कर देना है, देखिए साढ़े आठ में से पांच गया साढ़े तीन, साढ़े तीन यहाँ पे हो जाएगा और ये कटेगा पांच से पॉइंट सेवन बाद में, अब पॉइंट सात में अगर दस गुणा होगा सात आ जाएगा, तो बीस दस, बीस और सात यहाँ पे ट्वेंटी सेवन, यानी हमारा आंसर ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। अब एक बात समझिए आप लोग, अगर, अगर आंसर का बात किया जाए तो हमारा जो आंसर होता है इस फॉर्मूला से ना, ये 20 और 30 के बीच में ही आंसर आएगा। यानी जैसे आप एन बाई टू करेंगे साढ़े आठ, तो इसके आगे वाला ये मॉडल क्लास जैसे डिसाइड हो जाएगा तो हमको ये पता रहेगा कि हमारा आंसर 20 और 30 के बीच में होगा। क्लियर है? तो ये सारे स्टेप्स को ध्यान में रखिएगा। अब आते हैं हम लोग इसको देखते हैं भाई। देखिए अब हम लोग सीख रहे हैं यहाँ पे मोड निकालना, ठीक है ना। तो मोड निकालना देख लीजिए, मोड के लिए ये फॉर्मूला है आपका। अब इसमें जल्दी जल्दी चीजों को समझिए, सारा चीज हम यहाँ पे लिखे हैं, आप वीडियो को पॉज करके और इसको पढ़ लीजिएगा, समझ में आपको आ जाएगा। यहाँ पर हम थोड़ा समझा देते हैं। देखिए इसमें आप लोगों को करना क्या है, ठीक है ना। मोड माने बहुलक, बहुलक माने क्या होता है, बहुलक माने जो बहुत बार आए। तो सबसे पहले हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी देखिए, ये देखिए ये आपका हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है, तो ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया, ये हमारा हो गया मॉडल क्लास हो गया, ठीक है ना, ये हमारा मॉडल क्लास हो गया। एक मिनट, यहां मोड निकाल रहे हैं ना, ये जो हमारा क्लास है ना मॉडल क्लास नहीं, ये सॉरी, ये हमारा मीडियन क्लास है ना, मीडियन निकाल रहे हैं तो मीडियन क्लास, मीडियन निकाल रहे हैं तो मीडियन क्लास। अच्छा ये देखिए ये हमारा मॉडल क्लास हो गया। सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी पांच, और सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी रहता है तो बहुलक होता है तो इसी के कॉरस्पॉन्डिंग इसी के अंदर हमारा बहुलक आएगा। यानी हमारा जो बहुलक होगा, मोड होगा, वो 20 और 30 के बीच में होगा। तो यहाँ लोअर लिमिट 20 है तो यहाँ पे लोअर लिमिट आप 20 रख दीजिए 20 ठीक है ना, प्लस। उसके बाद से ये सब देखना है। अच्छा एज का वैल्यू यहाँ 10 है तो यहाँ पे ये ब्रैकेट बंद कर दीजिए और यहाँ पे आप 10 लिख दीजिए, ठीक है ना। अब देखिए F1 क्या होता है तो ये हमारा F1 हो जाता है भाई, ये हमारा F1 हो जाता है F1 ये हो जाता है उसके जस्ट पहले वाला F0 और ये हो जाता है, ये F1 है, उसके जस्ट पहले वाला F0 है और ये F2 है। यानी जो हमारा मोड है ना, उसके फ्रीक्वेंसी को F1 बोलेंगे, उसके जस्ट पहले वाले को F0 बोलेंगे और उसके जस्ट बाद वाले को F2 बोलेंगे। अब फार्मूला में पुट कर लीजिए, देखिए यहाँ पे आपको लेना है F1 one minus F zero यानी F1 one minus F zero करेगा, पांच में से दो गया, तीन आ गया। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप करिए टू एफ वन, यानी एफ वन पांच का दुगुना दस, और दस में से आप ये F2 और F0 को घटाइए, F2 और F2, F2 और F0 घटाइए, चार दो छह को यहाँ घटा दीजिए, ठीक है ना। अब इसको सॉल्व कर दीजिए आप लोग, देखिए यहाँ पे तो ये हो जाएगा 20 प्लस यहाँ पे हो जाएगा तीन, अब बटा में यहाँ हो जाएगा दस में से छह गया चार, और यहाँ पे दस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका 20 प्लस तीस बटा चार, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपका 20, और ये हो जाएगा चार से भाग दीजिएगा तो हो जाएगा साढ़े सात, यानी सॉल्व करेंगे तो 27.5, तो हमारा आंसर 27.5 आया। और देखिए हम आपको बताए भी थे कि हमारा जो आंसर होगा 20 और 30 के बीच में होगा, 20 और 30 के बीच में होगा, तो ये बात क्लियर है। और आइए इसको देखते हैं। देखिए ये हमारा, ये आप लोगों के लिए हम होमवर्क दे रहे हैं, ये होमवर्क दे रहे हैं, ये जल्दी से आप लोग सॉल्व करिए और सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखिए एक बात को समझ लीजिए, सबसे पहले मीडियन क्लास, तो मीडियन क्लास डिसाइड करना है, मॉडल क्लास डिसाइड करना है। तो मॉडल क्लास मीडियन क्लास के लिए क्या करते हैं, मीडियन का मतलब होता है सबको जोड़िए, सारे फ्रीक्वेंसी को ऐड करिए, जोड़ लीजिएगा। तो बताइए यहाँ पे आ, तीन अठारह इक्कीस, इक्कीस पांच छब्बीस, छब्बीस आ सात तैंतीस आ तैंतीस आ दस, दस तैंतालीस आ तैंतालीस आ छह उनचास हो गया, उनचास हो गया। इसका आधा कर दीजिएगा, चौबीस साढ़े चौबीस हो गया। तो साढ़े चौबीस आप देखिए यहाँ सी एफ निकालना पड़ेगा, तो ये तीन है, तीन अठारह इक्कीस है, इक्कीस पांच छब्बीस है, छब्बीस सात, छब्बीस सात कितना है बताइए, तो तैंतीस है, तैंतीस सोलह उनचास है, तो चौबीस दशमलव पांच यानी कि ये हो गया हमारा, तो ये हमारा हो गया मीडियन क्लास, ये मीडियन क्लास हो गया। अब मॉडल क्लास, मॉडल क्लास माने हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी, तो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी यहाँ पे है, तो ये हमारा मॉडल क्लास हो गया, ये हमारा मॉडल क्लास हो गया, मॉडल क्लास, ये हमारा हो गया क्या चीज, ये हो गया मीडियन क्लास।
और x is the lower limit of the median class, इस मीडियन क्लास ये है, इसका लोअर लिमिट यानी x का वैल्यू आपका 20 हो गया, x का वैल्यू 20 हो गया। Y का वैल्यू क्या है, y is the upper limit of the modal class, modal class, ये मॉडल क्लास है, इसका अपर लिमिट ये 20 है, ठीक है ना, 20 है, तो ये हो गया आपका। तो बोल रहा है कि ये निकालिए आप लोग, तो ये निकाल देंगे आप तीन गुणे बीस और दो गुणे बीस यानी सौ हो जाएगा ये। अब मीन मीडियन मोड निकालना अभी हम आपको सिखाए थे कि कैसे मीन मीडियन मोड निकालना है, ये पीछे वाला देखकर आप सॉल्व कर लीजिएगा। और आइए इसको देखते हैं हम लोग। देखिए अब इस क्वेश्चन में सीजीएल का क्वेश्चन है, इसमें बोला कि बहुलक निकालिए। क्या बोला? बहुलक निकालिए। तो बहुलक का मतलब होता है जो बहुत बार आता है उसे बहुलक कहते हैं। तो सबसे ज्यादा बार कौन आया? देखिए ये आया, तो ये बहुलक वर्ग हो गया। ये आपका हो गया क्या चीज? बहुलक वर्ग, बहुलक वर्ग हो गया। अगर ये बहुलक वर्ग है तो हमारा आंसर इसी के बीच में होगा, 25 और 30 के बीच में होगा। बहुलक का हम फॉर्मूला भी बताए हैं, फॉर्मूला से भी आप निकाल सकते हैं। बाकी आप डायरेक्ट आंसर की बात करिएगा तो 25 और 30 के बीच में ये आंसर हो जाएगा, तो डायरेक्ट भी आंसर दे सकते हैं। एसएससी देखिए कितना आसान पूछा है, या फिर आप जो है फॉर्मूला हम पीछे बताए हैं, जैसे यहाँ पे बहुलक का फॉर्मूला बताए हैं, देख लीजिए ये बहुलक मोड का हम फॉर्मूला बताएं, ये वाला फॉर्मूला आप अप्लाई करिए और इस मेथड को देखकर बना लीजिएगा, ठीक है ना। और अगर इसके बाद अगर हम बात करें, इसको देखें, निम्नलिखित आंकड़ों का माध्य निकालिए। माध्य, तो देखिए माध्य के लिए क्या करना है, माध्य का मतलब एवरेज, एवरेज का मतलब सबको जोड़ दीजिए और सबको जोड़ के और उसके बाद नंबर से भाग दीजिएगा तो ये मीन हो जाएगा। और मीन आप निकाल के कमेंट, ये लास्ट वाला क्वेश्चन को भी कमेंट करिए और कमेंट करके बताइए कि इसका जो है मीन क्या होगा। तो आई थिंक ये वीडियो आप लोग को बहुत ही फ्रूटफुल रहा होगा। और ये सांख्यिकी का लेक्चर नंबर दो है, आप लोग लेक्चर नंबर वन भी देख लीजिएगा, शॉर्ट वीडियो वन भी देख लीजिएगा, दो भी देख लीजिए, और एक और लास्ट वीडियो सांख्यिकी का डालेंगे जिससे कि हर तरह का क्वेश्चन करवा देंगे। तो बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट शॉर्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।